नमस्कार, आप देख रहे हैं SPN9NEWS और मैं हूं आपके साथ मनीष कुमार सैनी। हरियाणा में चुनाव होता है, चुनाव के बाद परिणाम आते हैं। परिणाम जो आते हैं वो भारतीय जनता पार्टी और नायब सिंह सैनी के पक्ष में निकल कर आते हैं, जहां एक तरफ मतदान के दौरान बैलेट पेपर की गिनती से पहले कहीं ना कहीं यहां पर भारतीय जनता पार्टी पीछे चलती हुई नजर आ रही थी। उसके बाद जब ईवीएम खुलती हैं तो भारतीय जनता पार्टी लीड करती हुई नजर आती है और आखिर में भारतीय जनता पार्टी के पक्ष में फैसला आता है और भारतीय जनता पार्टी हरियाणा के अंदर तीसरी बार सरकार बनाकर हैट्रिक लगाती है और नायब सिंह सैनी को दूसरी बार सूबे का मुख्यमंत्री चुना जाता है। अब ऐसे में देखा जाए तो Congress जिस तरह से यहां पर पिछड़ती हुई नजर आई, जिस तरह से Congress तमाम बड़े-बड़े दावे, बड़े-बड़े वादे करती हुई नजर आ रही थी, जिससे ये अंदाजा भी लगाया जा रहा था, राजनीतिक सलाहकार, रणनीतिकार ये कहते हुए नजर आ रहे थे कि Congress हो सकता है कि एक दशक बाद हरियाणा की राजनीति में वापसी करती हुई नजर आए, लेकिन ऐसा कुछ नहीं हुआ और उसके बाद भारतीय जनता पार्टी ने एक बड़ी जीत दर्ज की। अब ऐसे में नायब सिंह सैनी के सीएम बनने के बाद सवाल उठता है कि आखिर नेता विपक्ष कौन बनेगा। नेता विपक्ष के तौर पर यहां पर कहीं ना कहीं भूपेंद्र सिंह Hooda के नाम की चर्चाएं होने लगी थी, लेकिन देखा जाए तो Congress आलाकमान अभी इस बात को लेकर विचार विमर्श करता हुआ नजर आ रहा है और जहां तक देखा जाए पूरे सिनेरियो को तो कहीं ना कहीं अब भूपेंद्र सिंह Hooda के नाम पर ठप्पा लगता हुआ नजर आ सकता है। इस तमाम मुद्दे पर चर्चा जारी रहेगी। हमारे साथ हमारे वरिष्ठ सहयोगी अमन सर मौजूद हैं। सर, बहुत बहुत स्वागत है आपका।
जी।
सर, किस तरीके से देखते हैं कि अब हरियाणा में तीसरी बार भारतीय जनता पार्टी की लगातार सरकार बनती है, नायब सिंह सैनी दूसरी बार मुख्यमंत्री पद की शपथ लेते हैं और ऐसे में देखा जाए तो अब नेता विपक्ष का यहाँ पर सवाल उठता हुआ नजर आता है, तो क्या लगता है Congress यहाँ पर किसको वो जिम्मेदारी सौंपती हुई नजर आएगी? फिलहाल तो चेहरे के तौर पर यहाँ पर देखा जाए तो भूपेंद्र सिंह Hooda का ही नाम निकलकर सामने आ रहा है, लेकिन अगर फेरबदल होता है तो आपको क्या लगता है कि यहाँ पर कौन वो चेहरा होगा जो भूपेंद्र सिंह Hooda की जगह नेता विपक्ष की जिम्मेदारी को संभालता हुआ नजर आएगा?
देखिए, बिल्कुल Congress पार्टी में लगातार इस बात को लेकर भी मंथन चल रहा है कि आखिर हमारी हार की जिम्मेदारी किसको लेनी चाहिए, आखिर हमारा हमारी हार का जिम्मेदार कौन है। इसको लेकर भी शैलजा गुट हो या Hooda गुट हो, दोनों की तरफ लगातार कह सकते हैं कि उंगलियां उठ रही हैं, क्योंकि अगर बेहतर मैनेजमेंट होता तो यहाँ पर Congress पार्टी आज विपक्ष में नहीं बल्कि सत्ता में बैठी होती।
जी।
ये कहीं ना कहीं उनका जो उनकी जो असफलता है वो उन्हीं की पोल खोलती हुई नजर आती है कि अगर बेहतर इंतजाम अगर पार्टी के अंदर होते, बेहतर तालमेल अगर पार्टी के अंदर होते, एक दूसरे के साथ चलने की भावना अगर पार्टी के अंदर होती तो शायद आज Congress पार्टी एक बड़े बहुमत के साथ में सत्ता में आ गई होती।
जी।
लेकिन देखिए, इतना अच्छा माहौल होने के बावजूद भी Congress पार्टी के लिए, क्योंकि लगातार एंटी इनकम्बेंसी थी, पहलवान नाराज थे, जवान नाराज चल ही रहे हैं, क्योंकि आपने देखा अग्निवीर योजना को लेकर कोई सुखद माहौल हरियाणा में नहीं था।
जी। जी।
इसके अलावा बेरोजगारी में हरियाणा नंबर वन लगभग दिखाई पड़ता था, किसान नाराज थे, तो तमाम तरह की ऐसी ऐसा माहौल था जहां पर ऐसा लग रहा था बीजेपी ये इस बार सत्ता में नहीं आएगी। और जितने भी एग्जिट पोल सर्वे और तमाम चीजें आई, बड़े जर्नलिस्ट ने बात की, सबने ही ये कहा कि इस बार बीजेपी सत्ता में नहीं आ रही है। इसी आ, कह सकते हैं खुमार में जो कांग्रेसी नेता थे वो इतने मदहोश हो गए कि उन्होंने शायद एक दूसरे का विरोध करना ही बेहतर समझा।
जी।
और देखिए शैलजा की बात करें या फिर हम भूपेंद्र हुड्डा की बात करें, आपस में जिस तरह तालमेल गड़बड़ाया, जिस तरह से एक दूसरे के खिलाफ बयानबाजी की, जिस तरह से एक दूसरे को नीचा दिखाने का प्रयास किया, ये Congress पार्टी के लिए हार का कहीं ना कहीं बड़ा कारण बना।
जी।
क्योंकि देखिए अंतरकलह अगर नहीं होता तो जैसा मैंने शुरू में भी कहा आज Congress पार्टी सत्ता में होती, लेकिन अब चूंकि विपक्ष में है और लगभग सैंतीस अड़तीस सीटें उनके पास हैं, और तो क्या जो तो जिस तरह से कहा जा रहा है कि भाई अब यहाँ से अगर विपक्ष की भूमिका में Congress पार्टी है तो उनकी तरफ से जो चेहरा है विपक्षी कह सकते हैं नेता का या नेता प्रतिपक्ष का, वो कौन सा होने वाला है?
जी। जी।
क्या जो अब तक बनते चले आ रहे हैं कई दफा से भूपेंद्र सिंह हुड्डा वही होने वाले हैं या फिर शैलजा या उनके गुट से कोई ऐसा होने वाला है? क्योंकि शैलजा तो वैसे भी अभी सांसद हैं, तो क्या उनके गुट से कोई जो है विधायक यहाँ पर जिम्मेदारी संभालता हुआ नजर आएगा?
जी।
तो कई तरह की बातें हैं जो निकल के सामने आ रही हैं, क्योंकि भूपेंद्र सिंह हुड्डा कह सकते हैं विधायक हैं और अनुभवी नेता हैं, लेकिन Congress पार्टी के साथ में उनके ताल्लुकात, संबंध और कितनी बेहतर अंडरस्टैंडिंग है, ये बहुत कुछ उसके ऊपर डिपेंड करता हुआ दिखाई पड़ेगा। क्योंकि भूपेंद्र सिंह हुड्डा के हाथों में ही सारे चुनावी कमान थी। कहा तो यहाँ तक जाता है कि नब्बे में से तकरीबन जो बहत्तर पचहत्तर टिकट थे वो सिर्फ भूपेंद्र सिंह हुड्डा की तरफ से लोगों को बांटे गए।
जी।
तो आप समझ सकते हैं यहाँ पर किस तरह से भूपेंद्र सिंह हुड्डा ने अपनी मजबूती वहां पर दिखाई और शायद इसी वजह से शैलजा उनसे नाराज दिखाई पड़ी कि उन, उनको जो है उनके मुकाबले कम तर आंका जा रहा है।
जी।
सीएम बनने की चाह उन्होंने कई बार जाहिर की और ये भी कहा कि भाई अगर मुझे मौका दिया जाएगा तो जाहिर बात है मैं सीएम बनना चाहूंगी। बीजेपी ने भी इस मुद्दे को खूब कैश किया कि आखिर क्यों Congress पार्टी भूपेंद्र सिंह हुड्डा के पीछे पड़ी हुई है, जबकि शैलजा को भी मुख्यमंत्री बना सकते हैं। तो इस तरह की तमाम सारी बातें हुई जो कुल मिलाकर Congress पार्टी के खिलाफ गई और यहां पे Congress पार्टी जो सत्ता में आ सकती थी विपक्ष में बैठने को उसको मजबूर होना पड़ा। अब नेता प्रतिपक्ष की बात करें तो जाहिर बात है कि कई नामों पर चर्चा हो रही है, बैठक का दौर चल रहा है, लेकिन मुझे ऐसा लगता है कि Congress पार्टी शायद हुड्डा गुट और चाहे शायद शैलजा गुट से ना लेकर कोई तीसरा शख्स को यहाँ पर जो है नेता प्रतिपक्ष बनाती हुई नजर आ सकती है।
जी।
अगर भूपेंद्र सिंह हुड्डा अगर एक बार फिर कह सकते हैं नेता प्रतिपक्ष बनते हैं तो ये मानकर चले कि पार्टी में बड़ी बगावत हो सकती है। वैसे भी अभी जब मीटिंग हुई थी उसमें हुड्डा ग्रुप के तो सारे लोग थे, लेकिन वहां पर शैलजा गुट का कोई भी मौजूद नहीं था।
जी। जी। जी बिल्कुल, तो अब ऐसे में शैलजा गुट की गैर मौजूदगी या ना पहुंचना ये दर्शाता है कि अभी भी वो Congress के अंदर जो है वो गुटबाजी जारी है और ऐसे में शैलजा और हुड्डा एक दूसरे से नाराज हैं। अब ऐसे में देखा जाए तो अगर यहाँ पर भूपेंद्र सिंह हुड्डा को यहाँ पर विधायक दल का नेता या यूं कहें कि नेता विपक्ष नहीं बनाया जाता तो आखिर वो कौन सा चेहरा होगा जिस पर यहाँ पर Congress मोहर लगाती हुई नजर आएगी। सर अगर देखा जाए तो अगर हुड्डा को यहाँ पर Congress नहीं चुनती है नेता विपक्ष के तौर पर तो क्या लगता है क्या यहाँ पर रणदीप सिंह सुरजेवाला के बेटे आदित्य सुरजेवाला को वो मौका मिल सकता है? क्योंकि देखा जाए तो उनके पिता का वर्चस्व काफी ज्यादा मजबूत रहा है Congress पार्टी में, हरियाणा की राजनीति में, और ऐसे में चुनावी मैदान भी, भी जब दमखम से यहाँ पर उतरते हुए नजर आए थे, बड़े बड़े ऐलान यहाँ पर आदित्य सुरजेवाला करते हुए नजर आए थे, तो क्या लगता है क्या यहाँ पर उनके फादर की गुडविल पर उनको यहाँ पर यहाँ पर वो पद सौंपा जा सकता है?
देखिए, बिल्कुल सुरजेवाला का नाम भी इसमें है, बिल्कुल ज़ाहिर बात है कि उनका बेटा आदित्य सुरजेवाला चुनाव जीते हैं और ज़ाहिर बात है कि हो सकता है उनको भी Congress पार्टी आगे करे, लेकिन अनुभव की बहुत कमी है, इसके लिए शायद उनका नाम नहीं आएगा।
जी।
अगर यही बात है तो विनेश फोगाट का नाम भी सामने आ सकता है कि वो भी बन सकती है।
जी।
तो ऐसे नाम तो कयासों में कई लगाए जा सकते हैं, लेकिन देखिए Congress पार्टी के लिए मुश्किल बात यह है कि कैसे सारे जो कह सकते हैं गुट हैं, सारे जो लोग हैं, इनको यहाँ पर मनाया जाए, क्योंकि रणदीप सुरजेवाला ने भी मुख्यमंत्री बनने की चाह उस समय जो व्यक्त की थी, शैलजा की वही कहानी थी, Hooda की वही कहानी थी, लेकिन Congress पार्टी ने कहा था कि सबने अपने अपने हित के बारे में सोचा, किसी ने पार्टी के हित के बारे में नहीं सोचा, इसीलिए Congress पार्टी यहाँ पर चुनाव हारी है।
जी। जी। नहीं।
तो देखिए मंथन होता है, किसी पार्टी के अंदर ये मंथन होता है और मंथन होना बेहद ज़रूरी भी हो जाता है कि भाई पार्टी के मूल जो हार के कारण है मूल रूप से रहे क्या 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 ऐसे बिंदु थे जहां पर Congress पार्टी को हार नसीब हुई और जीती हुई पार्टी को आखिर कैसे इतनी बुरी तरह से उनको हार का सामना करना पड़ा। तो ये तमाम ऐसी चीज़ें हैं जो लगातार Congress पार्टी को अभी तक परेशान कर रही हैं। अब जबकि मुख्यमंत्री पद की शपथ हो गई है, कैबिनेट भी एक तरीके से डिसाइड हो गई है, तो ऐसे में अब यहाँ पर Congress को नेता प्रतिपक्ष चुनना पड़ेगा।
जी। जी।
अब वो नाम कौन सा होने वाला है ये मेरे ख्याल देखना बहुत अहम और ज़रूरी होगा, क्योंकि यहाँ पर अगर भूपेंद्र सिंह Hooda को ही अगर एक बार फिर ट्राई किया जाता है तो शैलजा गुट बुरी तरह से नाराज हो सकता है कि भाई इतनी बड़ी हार के बावजूद भी आपने एक बार फिर अगर नेता प्रतिपक्ष की जिम्मेदारी कहें तो Hooda जी को दे दी, तो हो सकता है कि आपस में गुट और बढ़ते हुए नजर आए, रणदीप Hooda भी नाराज हो सकते हैं, तो ऐसे जो रणदीप सुरजेवाला नाराज हो सकते हैं। तो ऐसे कई पहलू हैं इस पूरे के पूरे मामले में जो लगातार Congress पार्टी के लिए मुश्किलें खड़ी करते हुए नजर आ रहे हैं।
जी।
अब Congress पार्टी क्या इन दोनों से बचते हुए कोई तीसरा रास्ता चुना जो है चुनती हुई नजर आएगी, और क्या आपसी सहमति से, यानी कि अब तो आप चुनाव हार चुके हैं तो क्या आपसी सहमति से आप कोई एक ऐसा नाम चुनेंगे जो कहीं ना कहीं आ, कह सकते हैं पार्टी हित में काम कर सके?
जी।
क्योंकि अभी भी अगर देखा जाए तो Congress पार्टी का प्रदर्शन अगर हम मत जो फीसद है उस पर अगर सोचें तो यहाँ पर Congress पार्टी को भी लगभग 40 परसेंट के आसपास वोट मिला है, तो बीजेपी को भी लगभग 40 परसेंट के आसपास वोट मिला है।
जी।
तो यहाँ पर वोट का परसेंटेज परसेंटेज बहुत ख़राब नहीं है, यहाँ पर उम्मीद नहीं छोड़नी चाहिए। और हो सकता है कि अगर जितना तालमेल बेहतर हो Congress पार्टी को वो करना चाहिए, क्योंकि अगर वो बेहतर कर पाए तो यहाँ पर Congress पार्टी एक बार फिर से कमबैक करती हुई नजर आ सकती है।
जी बिल्कुल, तो अब ऐसे में नेता विपक्ष आखिर कौन होगा, इस पर यहाँ पर कहीं ना कहीं निर्णय Congress आलाकमान जल्द ही लेते हुए नजर आएंगे, लेकिन उसका क्या कुछ प्रभाव यहाँ पर भारतीय जनता पार्टी पर पड़ने वाला है, नायब सिंह सैनी की सरकार पर पड़ने वाला है, ये भी देखना दिलचस्प होगा। फिलहाल आपको इस मुद्दे पर क्या कुछ लगता है, आप अपनी राय हमें कमेंट करके बता सकते हैं। बाकी देश और दुनिया से जुड़ी तमाम जानकारी के लिए आप देखते रहिए SPN9NEWS।